हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं cook with kamini. आज हम लाए हैं Bagan ka bharta बनाना। देखिए इतना टेस्टी बनेगा, आप इस तरह से बैगन बनाओगे तो Bagan ka bharta सभी लोग इतना तारीफ़ करेंगे। सबसे पहले तो मैंने क्या किया, एक बड़ा आधा किलो का समझ समझेंगे ये बैगन है और इसको मैंने सबसे पहले तो धुल लिया है। धुलने के बाद को हम सबसे पहले चेक कर लेते हैं, क्योंकि बैगन में अंदर कीड़े फीड़े भी निकल आते हैं। तो इस, इसका मतलब सबसे पहले तो मैंने कट करके देख लिया था अच्छे से। तो हम सबसे पहले चेक करके कट कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने पूरा चेक कर लिया है। तो अब हम क्या करते हैं, इसमें मैंने चार पांच कली मैंने लहसुन की इसमें हम डाल देते हैं, लगा देते हैं इसमें। जैसे हमारा इस तरह से बनाओगे तो बहुत अच्छे बनते हैं। लहसुन को इसी में हल्के से भून जाएंगे हमारे लहसुन और हरी मिर्च। अब इसी में मैं हरी मिर्च को भी लगा देती हूँ। हर कट में इसे चार हरी मिर्च लगा देती हूँ। देखिए अब हमने देखिए लगा दिया है। अब क्या करते हैं, हम हल्का सा इसमें सरसों का तेल लगा लेते हैं ऊपर से। देखिए जिससे हमारे अच्छे से ये भून जाएगा बैगन और टेस्टी बहुत लगता है। आप इसी तरीके से बनाइएगा तो। अब देखिए सब में मैंने अच्छे से सरसों का तेल एक लगा लिया है। अब क्या करते हैं, हम इसे पहले भून लेते हैं। अब थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा भी ले लिया है, वो भी हम इसमें रख लेते हैं। देखिए इसी तरीके से हम बैगन को भून लेते हैं। देखिए इसे हल्के हल्के इधर से उधर पलटते रहेंगे बैगन को, और धीमी धीमी आंच में, जिससे हमारे क्या होता है नीचे से हमारा अच्छे से पक जाएगा ये। तो इसे धीमी धीमी आंच में हम इन्हें भून लेंगे। बैगन को इस तरह से बनाओगे तो बैगन अच्छा बनता है। और इसी तरीके से हम बैगन को पूरे तरीके से देखिए हमारा भुन चुका है बैगन, और बिल्कुल पूरी तरीके से मैंने अब इसको मैं खड़ा करके भी इसे भून लूँगी, जिससे क्या होता है अच्छे से हमारा ये पक जाएगा, अंदर तक का कच्चा बिल्कुल ना रहे। अब देखिए अब इसे मैं खड़ा करके थोड़ा सा कर लेती हूँ, जैसे क्या होता है अच्छे से या नीचे से भी हमारा पक जाए अच्छे से। देखिए इसमें लगभग समझो सात मिनट लगते हैं बैगन पकने में। मैंने अब देखिए मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है। अब क्या करते हैं, इसकी डंडी पकड़ के मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अभी गर्म ज़्यादा है तो इसको बाद में हम छीलेंगे। तब तक क्या करते हैं, इसमें हम हरी मिर्च जो लगी हुई थी वो हम हरी मिर्च को इसे निकाल लेते हैं। हरी मिर्च है और इसमें लहसुन को मैं अलग निकाल के रख लेती हूँ। देखिए इस तरीके से देखिए लहसुन और हरी मिर्च को निकाल लेते हैं हम। इससे क्या होता है टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हरी मिर्च अगर लहसुन को हल्का सा भून लेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है बैगन का भरते बनाने में। और देखिए बहुत आसानी से ये बन जाता है Bagan ka bharta.
अब इसी तरीके से हमने सब में निकाल लिए थे, जो हमारे कट लगे थे बैगन में, वहीं से हमने लहसुन को सबको निकाल लिया है। और जो अभी रह गया है तो वो हम क्या करेंगे, मैश करेंगे बैगन को तो वो उसमें ही मैश हो जाएगा लहसुन। अब क्या है, गर्म है तो हम सबसे पहले इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे, पाँच मिनट ठंडा होने के बाद, क्योंकि अभी बहुत गर्म है। तो हम इसे धीरे धीरे इसे छील लेंगे। देखिए इसी तरीके से सारा छील के रख लेंगे बैगन को। देखिए अच्छे से हमारा पक गया है। मैंने छू के देख लिया था तो पूरा अच्छे से पका हुआ है तो कच्चा बिल्कुल ना रहे। तो हमने लगभग सात आठ मिनट तक हमने इसे अच्छे से भून लिया था बैगन को। अब देखिए इसके पूरे छिलकल इसके थे, छिलके मैंने सब उतार लिए हैं। अब क्या करती हूँ, इसकी डंडी को हम अलग निकाल के रख देते हैं चाकू से। इसको हमें नहीं डालना है तो हम क्या कहते हैं, अलग हटा के रख देते हैं। अब इसे हम क्या करते हैं, चाकू से इस तरह से कट कर लेते हैं, बाद में हम मैश कर लेंगे इसे। इसी तरीके से हमने कट कर लिए हैं, हरी मिर्च को भी काट लेते हैं और लहसुन को भी काट लेंगे। और लहसुन क्या है, इसी में हम मिक्स कर लेंगे, तभी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब क्या करते हैं, एक पैन ले लेते हैं, डालते हैं सरसों का तेल। क्योंकि हम सरसों के तेल में बनाएँगे तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो सरसों का तेल होने के बाद में थोड़ा गर्म हो गया तो सबसे पहले हम डाल देंगे जीरा। थोड़ा सा हमने जीरा डाल दिया है। अब देखिए थोड़ा सा जीरा होने के बाद में हल्का सा भुन जाए जीरा। भुनने के बाद में हम डाल देते हैं इसमें। हम देखिए जीरा हमारा अच्छा सा हल्का हल्का सा भुन गया है। इसे एक मिनट हल्का सा भूनेंगे हम। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देते प्याज। हमने एक प्याज ले लिया है, वो भी हमने डाल दिया है। देखिए इसे भी हल्का हल्का सा भूनेंगे हम। अब इसे हम जो डाल देते हैं, टमाटर है और हरी मिर्च हमने डाल दी है। आपने तीखा अपने अनुसार डाल सकते हो। अब टमाटर ले लिया, एक बड़ा टमाटर लिया है हमने, छोटा अगर छोटे हो तो आप दो डाल दें, अगर बड़ा टमाटर हो तो आप एक डाल सकते हो। मैंने और थोड़ी सी मैं डाल दी थी हींग और डाल दिया आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और देखिए हरी मिर्च ज़्यादा है तो चिली फ्लेक्स मैंने थोड़ी सी पिसी हुई मिर्च हो वो आप डाल सकते हो, लेकिन जिस तरीके से आपको चटपटा पसंद हो थोड़ा डाल दिया गरम मसाला। बस इतना सा ही हमें डालना है। अब अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। हल्के से टमाटर पक गए हैं तो इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब डाल देते हैं बैगन। देखिए अब अच्छे से हम इसे मिला लेंगे बैगन के भरता में। देखिए सबको अच्छे से हमने मिला लिया। अब डाल देते हैं हम नमक। नमक स्वाद अनुसार आप डाल सकते हो, जितनी सब्जी हो उस हिसाब से। और धनिया के पत्ती मैंने धुल के डाल दिए हैं इसे कट करके। अब सबको हम मिक्स कर लेंगे पहले और उसके बाद हम इसे मैश करेंगे अभी। देखिए इसी तरीके से हम अब देखिए इस तरीके से हम आप इसे बहुत अच्छे से हम इसे बिल्कुल कि मोटा इसमें बिल्कुल ना रहे तो हम इसी तरीके से Bagan ka bharta का मतलब यही होता है कि हम अच्छे से पहले मिक्स कर लें, तभी हमारा भरता बहुत अच्छे से बनता है। कुछ लोग इसमें जार में, मिक्सी जार में भी पीस लेते हैं, लेकिन वो अच्छा नहीं लगता है। लेकिन आप इस तरह से मैश करोगे तो बहुत ही अच्छा बनता है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अब ये हमारा तैयार हो गया है Bagan ka bharta. आप चाहे रोटी, पराठा, बच्चों को लंच बॉक्स में आप इसे रख सकते हो। देखिए ये हमारा तैयार है। Thanks for watching.